है लो दूस्तों मैं अमस्ते में अपरिश्टा का इस प्था सब्लाइप करती हूं दोस्तों मुश्कुराराते रहे पॉजिटीश कोगां पॉजया बशिब है उसलएगे एक तम दिल से अंतर आत्मा से पूछें आपके सवालों का जबाब 100% यहां मिलेगा रिलाक्स हो जाए पॉजिटिव हो जाए और ग्राटिटूद सो जरूर करें इंजल्स को जितना आप ग्राटिटूद सो करते हो इंजल्स उतना ही खूस होते हैं और आपके तरफ ब्लेसिंग सेंट करते हैं चलिए पॉजिटिव हो जाए आपके सवालों का जबाब इंजल्स दे रहे हैं इंजल्स प्लीज गाइड करें अभी के लिए नो है किसी चीज को लेटगो करने की जरुत है टेक अक्षन बिग हापी चेंजेस ओम आएम चीज पॉम्परमाइज कोम्परमाईज कोम्निकेशन के लिए देखे डियर अगर रलेशन्शिप को लेकर अगर आप पूछ रहे हो ठीक हैं तो यहां पे इंजल्स कहना चाहते हैं आपको No, Let Go, Compromise Take Action, Big Happy Changes Communicate Clear तो देखे डियर, यहाँ What on the deck से आई है इंजल्स, Recovery तो यहाँ अगर आप रिष्टे को लेकर कुछ बाते कर रहे हो सोच रहे हो, तो यहाँ इंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि आप इस रिष्टे में काफी Compromise कर रहे हो, ठीक है आप Past से नहीं निकल पा रहे हो ठीक है, अगर आपके साथ कुछ गलत हुआ है वीवर्स, तो आप Past से नहीं निकल पा रहे हो, एंजल्स कह रहे हैं कि आपको Past से निकलना होगा, उसे Let Go करना पड़ेगा और जब तक आप Let Go नहीं करेंगे, वो चीज आप कैसे Life में अचीब कर सकते हो ठीक है, इतना Compromise कर रहे हो, अपने Life से इतना Compromise करना भी सही नहीं है और अगर आपके मन में कोई भी सवाल चल रहे थे, उसके लिए No है और कुछ विवस अगर आपके पार्टनर के तरफ से अगर कुछ पूछ रहे हो तो आपको Past को भूलाना होगा और Life से थोड़ा सा Compromise करकर आपको Action लेना होगा, टेक Action लेना होगा, अगर आपके मन में कोई 20 सवाल चल रहे हैं, उसका Answer है, अगर आप Life में Balance compromise करकर चलते हो तो आपको कहीं Action लेने की जरुवत है, ठीक है, और वो Big Happy Changes के रूप में आपके Life में आ रहा है, और आप जिनके बारे में ये देख रहे हैं जिनके बारे में सोच रहे हैं Communicate clear होगा, ठीक है Communication हो सकता है, और रिष्टे को लेकर, अगर कोई situation को लेकर, हेल्थ को लेकर कोई आपके मन में सवाल है तो recovery आती हुई नजर आ रही है ठीक है, यहाँ पे आपको Action लेने की जरुवत है, तभी आपके Life में changes आएंगे, Big Happy changes आएंगे, और देखिए situation तो ऐसा है कि हो सकता है कि आप compromise करना नहीं चाह रहे हो life से, या situation को past को let go करने की कोशिस नहीं कर रहे हो अभी भी pain में हो, तो इसलिए इन जर्थ कहना चाहते कि अभी अगर उनसे कोई सवाल पूछ रहे हो, तो no लेकिन उस चीच को आप let go करेंगे, और इस situation को थोरा सा balance यानि compromise करेंगे तो आप action लोगे, तो आपके life में Big Happy changes आएंगे और communication भी clear होगा तो communicate clear होने वाला है dear, recovery भी हो रही है, अगर चाहे आपके life में जो भी सवाल थे आपके मन में, उसको लेकर recovery होती हुई, नजर आ रही है Big Happy changes भी आ रहा है, ठीक है लेकिन आपको, अगर बहुत ज़्यादा सोच रहे हो, और वहाँ से नहीं निकल पा रहे हो, तो इंजस बोल है no, अगर आप उनको let go कर रहे हो, पीछे छोड़ रहे हो life में एक balance करके चल रहे है तो आपके life में action हो रहा है Big Happy changes आ रहा है communicate clear हो रहा है, तो कुछ situation में आपको अपने life में balance करना होगा वीवर्स, ठीक है, balance करने की बहुत जरूरी है, ठीक है तो balance आप लाईए, इंजस आपको कहना चाहते है, recovery हो रही है बस आपको positive रहना है, negativity को let go करना है, पास्ट को अगर पास्ट को लेकर सोच रहे हो, किस इंसान को आप माप नहीं कर रहे हो, उसको ने भुला पा रहे हो तो आपको let go करना होगा इंजस ये कहना चाहते है, तो recovery आ रहे हैं, लेकिन look for a sign मतलब आपको इंजस कहना चाहते है कि आपको sign पर भी focus करना है तब आपके अंदर वो positivity आएगी healing आएगी, तो ये है इंजस मैसेज, ठीक है इस बाक के लिए no है, कुछ चीज को आपको let go करना है, और थ्वासा balance लाइए, उसके बाद आपके life में action भी हो रहा है, big happy changes भी आ रहे हैं और communicate के लिए भी हो रहा है चलिए all the best, खुश रही है स्वास रही है, मस रही है और इंजस के मैसेज को follow कीजिए gratitude सो जरूर कीजिए thank you so much and God bless you